नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हम आ चुके हैं देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। अगर आप डिफेंस, मिलिट्री, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से जुड़ी हुई खबरों में इंटरेस्टेड है तो हम लाएंगे आपके लिए हर रोज एक नई खबर। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भारत और चीन के बीच सीमा पर तनाव के बीच Chief of defence staff का बड़ा बयान। General Bipin Rawat ने कहा, लद्दाख में सैन्य कार्रवाई पर हो रहा है विचार। अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स से जनरल रावत ने कहा है कि अगर बातचीत फेल होती है तो सैन्य विकल्पों पर भी हो सकता है विचार। उन्होंने कहा कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल और राष्ट्रीय सुरक्षा के जिम्मेदार लोग इस कोशिश के साथ सभी विकल्पों पर विचार कर रहे हैं कि pla अगर लद्दाख में पहले जैसी स्थिति में नहीं लौटता है तो हो सकती है सैन्य कार्रवाई। कई दौर की बातचीत के बावजूद पूर्वी लद्दाख में तनाव कम नहीं हो रहा है। भारतीय सेना का साफ स्टैंड है कि चीन को अप्रैल से पहले वाली स्थिति बहाल करनी चाहिए। सैन्य स्तर पर बातचीत के अलावा विदेश मंत्रालय और दोनों देशों के working managing for consultation and coordination ने भी चर्चा की है। दोनों पक्ष कंप्लीट डिसएंगेजमेंट की दिशा में आगे बढ़ने पर बार-बार सहमत हुए हैं, लेकिन उसका जमीनी तौर पर कोई असर नहीं हुआ है। सेना प्रमुख बिपिन रावत ने यह भी कहा है कि बॉर्डर पर आर्मी हाई अलर्ट पर है और वे नए तरीके से सैनिकों और हथियारों की तैनाती पर भी विचार कर रहे हैं। सेना प्रमुख के इस बयान से साफ होता है कि या तो चीन पीछे हटेगा या फिर भारत करेगा सैन्य कार्रवाई। ये देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में क्या होता है। फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।